अब तक हम लोग चर्चा कर रहे थे कि भाई किसी भी हाल में बेंगलुरु टेस्ट मैच जीतना है, अगर चार दिन का भी टेस्ट मैच हो तो भी हमें जीतना है, और उसके बाद हम न्यूजीलैंड के खिलाफ में तीन शून्य से श्रृंखला जीतेंगे, छत्तीस अंक हम यहां से निकाल लेंगे, फिर हम ऑस्ट्रेलिया के बारे में सोचेंगे। लेकिन भाई जैसा आप और हम सोचते हैं हर बार वैसा ही हो जाए, ऐसा कुछ है नहीं। सामने वाली टीम भी क्रिकेट खेलने के लिए ही आई है और ये न्यूजीलैंड की टीम ने साबित कर दिया। लेकिन किस किस चीजों पर चर्चा करें आज के मैच में? ROHIT SHARMA की खराब कप्तानी, जो फैसला ROHIT SHARMA ने लिया, या gautam gambhir का यह फैसला था, बैटिंग लाइनअप में इतने सारे बदलाव, यह समझ में नहीं आया। ओवरकास्ट कंडीशन, टॉस जीत करके पहले बैटिंग करने का फैसला, क्या आप यहीं पर ऑस्ट्रेलिया की तैयारी कर रहे थे? मतलब किस सोच के साथ में ROHIT SHARMA ने पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया, यह समझ में नहीं आया। एक एक तमाम मुद्दों पर चर्चा करेंगे एक एक करके, और अंत में जाकर के जो नहीं होना चाहिए वो भी हम सबने देख लिया मैच में। ऋषभ पंत अचानक ही इंजर्ड हो गए और ये इंजरी कोई छोटी मोटी नजर नहीं आई। मैं उम्मीद करता हूं कि कल ऋषभ पंत ठीक होकर के विकेट कीपिंग कर लें, आइसिंग वाइसिंग के साथ ही मामला ठीक हो जाए। लेकिन अगर नहीं ठीक हुआ तो फिर आप मान करके चलें कि ऑस्ट्रेलिया का जो दौरा है भारतीय टीम का, उसके लिए भी आपको चिंतित होना पड़ेगा, क्योंकि ये चोट कोई ऐसा नहीं है कि ऋषभ पंत को गेंद लगी है और वो चोटिल हो गए हैं। ये चोट जो उनको चोट लगी थी, जो दुर्घटना हुई थी, उसी को कहीं ना कहीं रिकॉल करवा रहा था, क्योंकि चल नहीं पा रहे थे ऋषभ पंत। तो उन पर भी चर्चा करेंगे कि भारतीय टीम को कितना बड़ा खामियाजा उठाना पड़ सकता है। और आज का दिन बिल्कुल भी भारतीय क्रिकेट फैंस के लिए दिन था ही नहीं, कुछ भी हमारे पक्ष में गया ही नहीं। एकदम जीरो बट्टा सन्नाटा बैटिंग, जीरो बट्टा सन्नाटा कप्तानी। उसके बाद न्यूजीलैंड के डेविन कॉनवे अलग ही मूड में नजर आ रहे थे, धाएं धाएं रन बना रहे थे। जब भारतीय टीम बैटिंग करने के लिए आई तो ओवरकास्ट कंडीशन, अब बारिश तब बारिश, गेंदबाज वहां पर गेंद को लहरा रहे थे। जब न्यूजीलैंड के बल्लेबाज आए तो एकदम तेज धूप निकल गई। मतलब सब कुछ न्यूजीलैंड के पक्ष में हुआ और जाते जाते सबसे बड़ा झटका लगा ऋषभ पंत की इंजरी। अब अपडेटेड इंफॉर्मेशन उनके इंजरी पर जैसी आएगी मैं आपको बताऊंगा, लेकिन एक ऐसा झटका लगा, आप, आपके विकेट निकल गए, आप एक सौ चौंतीस रनों से पीछे हो, आप रिकवरी कर सकते हो, लेकिन अगर ऋषभ पंत सीरीज से बाहर हो गए या ऋषभ पंत को अगर वाकई में कोई गंभीर चोट लगी है जो पहले भी उनको लगी थी, तो फिर ऑस्ट्रेलियाई दौरे तक के लिए आपको चिंता करना पड़ेगा और फिर तो हमारे पास में बचेगा क्या। तो इन्हीं तमाम मुद्दों पर हम लोग चर्चा करेंगे। आप सभी दोस्तों से रिक्वेस्ट है, कौन सी जगह से आप इस वीडियो को देख रहे हैं आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी कर लीजिएगा। सबसे पहले आप लोगों को बता दें कि भाई उन्नीस सौ सतासी में भारतीय टीम ने अपने टेस्ट मैच इतिहास का सबसे कम स्कोर हिंदुस्तान की सरजमी पर बनाया था, पचहत्तर रन। भारतीय टीम का सबसे लोएस्ट स्कोर है इंडियन you know मतलब कंट्री में, इंडिया की कंट्री में और इंडियन कंडीशन में, इंडियन क्रिकेट ग्राउंड पर पचहत्तर रन टेस्ट मैच में, जो कि आज हमने तोड़ दिया। सैंतीस अड़तीस साल का रिकॉर्ड जो है वो बेंगलुरु में बन गया। छियालीस रन पर हम ऑल आउट होकर के चले गए। पूरी दुनिया में इसका मजाक उड़ाया जा रहा है कि भाई आपकी जो टीम है वो छियालीस पर ही ऑल आउट हो गई। बात तो सही है, आपको भी समझना पड़ेगा, क्योंकि ओवरकास्ट कंडीशन आप लोगों को याद होगा कि बांग्लादेश के खिलाफ में भी था चेन्नई में, वहां पर बांग्लादेश ने टॉस जीत करके भारत को कहा था कि आप पहले बल्लेबाजी करने के लिए आई, और हमारे 125 पर 6 बल्लेबाज आउट हो गए थे। लेकिन यहां पर हमारे कप्तान ROHIT SHARMA ने टॉस जीता और मुझे लगा कि ऑब्वियस सी बात है कि भाई ओवरकास्ट कंडीशन है, हमारे कप्तान ROHIT SHARMA तीन तीन फास्ट बॉलर के साथ में जाएंगे और इस समय न्यूजीलैंड को पहले बैटिंग करने के लिए बुलाएंगे। लेकिन पता नहीं क्या आओ कुछ तूफानी करते हैं। इस अंदाज में रोहित ने कहा कि हम बैटिंग करेंगे। फिर दूसरा झटका रोहित ने दिया कि हम दो तेज गेंदबाज के साथ में जा रहे हैं, तीन स्पिनर हमारे पास में हैं। मुझे लगा कि यार ओवरकास्ट कंडीशन है, टॉस जीत करके पहले बैटिंग करेंगे, तीन फास्ट बॉलर होंगे, इस समय न्यूजीलैंड छियालीस रनों पर ऑल आउट हो जाती। लेकिन न्यूजीलैंड को आपने मैच में आने का मौका दिया। और सबसे ज्यादा दुख इस बात को लेकर के है कि ROHIT SHARMA का बल्ला चल नहीं रहा है, विराट कोहली रन बना नहीं रहे हैं, सरफराज जिस तरीके से बैटिंग करने के लिए आए, दो या तीन गेंदों का सामना किया। भाई साहब क्लियर कट मामला है कि जहां पर गेंद स्विंग करेगी, जहां पर गेंद मूव करेगी, वहां पर इस समय सरफराज को रन बनाने में बहुत दिक्कत होगी, बहुत दिक्कत होगी। ऑस्ट्रेलिया में आप देख लेना मुश्किलों का सामना भारतीय टीम के टॉप ऑर्डर के बल्लेबाज करेंगे। ये इस समय बचते हुए नजर आ रहे थे क्योंकि फ्लैट विकेट, गेंदबाज उस तरीके के नहीं थे सामने, और जब जब इनसे सवाल किए गए हैं बल्लेबाज फेल हुए हैं। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के बाद की मैं बात कर रहा हूं, चाहे आप श्रीलंका के ओडीआई मैचेस को देखिए, हम वहां पर श्रृंखला हार गए। बांग्लादेश के खिलाफ में हमने सीरीज जीती थी टेस्ट मैचेस, क्योंकि फ्लैट विकेट थी, हमारे बल्लेबाजों ने खूब रन बनाए। लेकिन जो पहला टेस्ट मैच था और उसका जो पहले दो सत्र अगर आप देखें तो वहां पर भारतीय टीम ने अपने छह विकेट गंवा दिए थे ओवरकास्ट कंडीशन में। और ऐसे ही तो कंडीशन आपको ऑस्ट्रेलिया में मिलेंगे, हर जगह थोड़ी ना फ्लैट विकेट मिलेगा कि आपको रन बना लोगे, आसानी से मारधाड़ मचा लोगे। और ROHIT SHARMA को भी समझना पड़ेगा, कैप्टन हैं इस टीम के, लेकिन एज ए सलामी बल्लेबाज भी इस टीम के साथ में खेल रहे हैं, रन करने पड़ेंगे ROHIT SHARMA को। रन नहीं आ रहे पिछले अगर आप सीरीज को देखें, बांग्लादेश के खिलाफ में रन नहीं किया रोहित ने। इस समय देखें तो फिर से रोहित का बल्ला बिल्कुल खामोश रहा है, विराट कोहली का बल्ला बिल्कुल खामोश रहा है। विराट कोहली तो समझ में नहीं आ रहा कि कौन से जोन में चले गए हैं। उधर जो रूट पैंतीस शतक लगा करके बैठे हैं, लगता है कि विराट कोहली के सारे रन जो रूट बनाने का ठेका ले रखा है उन्होंने, सारे रन उधर ही बन रहे हैं, विराट कोहली से तो रन बन ही नहीं रहे हैं। kl rahul से मैं उम्मीद करता नहीं हूं कि बड़े मैचेस में जब team INDIA को जरूरत हो तब जाकर के kl rahul कुछ कर दें।
और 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 एक एक इस मुद्दे पर भी चर्चा करूंगा कि बैटिंग लाइनअप में इतनी छेड़छाड़ क्यों की जाती है यार। विराट कोहली आपके सबसे बेस्ट अगर बल्लेबाज हैं तो उनको चार नंबर पर जब खेल रहे थे तो क्यों उनको खिसका करके आपने तीन नंबर कर दिया? सरफराज इस टेस्ट मैच में ओवरकास्ट कंडीशन में न्यूजीलैंड के इतने टेक्निकली साउंड गेंदबाज के खिलाफ में चार नंबर पर आपने खिला दिया। सिंपल सा फैसला करना था कि kl rahul को तीन नंबर पर बैटिंग कराते, ROHIT SHARMA और यशस्वी जायसवाल ओपन करते, kl rahul तीन पर बैटिंग करते, चार नंबर पर आपके विराट कोहली, पांच पर ऋषभ पंत, छह नंबर पर सरफराज। तो यहां पर मैनेजमेंट भी इतने ज्यादा बैटिंग में चेंजेस करती है कि भाई कई बार समझ में नहीं आता है कि gautam gambhir क्या फैसले करते हैं या यह फैसला ROHIT SHARMA का था। कई बार मैं यह भी नहीं समझ पा रहा हूं कि ओवरकास्ट कंडीशन में बैटिंग करने का फैसला यह ROHIT SHARMA का था या यह कोच साहब का था। बड़ा मुश्किल है कहना, लेकिन जिसका भी फैसला हो भारतीय टीम का बंटाधार हो चुका है। अभी कल हमने चर्चा की कि भाई अगर चार अंक भी निकालते हैं, ड्रॉ भी हो जाता है, तो भाई कैसे हम आगे बढ़ेंगे। ऑस्ट्रेलिया में दो टेस्ट मैच जीतने होंगे और जिस तरीके से इस टेस्ट मैच चल रहा है, एक सौ चौंतीस रनों की बढ़त इस समय न्यूजीलैंड ने बना ली है, तो उसे देख करके लगता है कि अगर ये टेस्ट मैच हाथ से निकल गया तब तो ऑस्ट्रेलिया में आपको किसी भी हाल में दो टेस्ट मैच जीतना पड़ेगा भाई, या तीन टेस्ट मैच भी आपको जीतना पड़ सके, यह भी हो सकता है। बहुत मुश्किल हो जाएगा फिर ऑस्ट्रेलिया में। भारतीय टीम के खिलाड़ियों को समझना पड़ेगा कल कमबैक करने की, मतलब एक सत्र में आप अगर कमबैक कर गए तो कर गए, अन्यथा यह टेस्ट मैच कल ही हाथ से निकल जाएगा। मैं आपको लिख करके दे रहा हूं, एक सौ चौंतीस रनों की बढ़त न्यूजीलैंड के खिलाफ में यह कोई मामूली बढ़त नहीं है। डेरल मिचेल, रचिन रविंद्र अगर कल एक सत्र खेल गए तो ये दो सौ से ज्यादा रनों की बढ़त हो जाएगी। न्यूजीलैंड मेक श्योर करेगा कि फिर वो हारेगा नहीं टेस्ट मैच, और उसके बाद दबाव में कहीं आप ना टेस्ट मैच हार जाओ। आने वाले दिनों में भी ओवरकास्ट कंडीशन, बारिश होने के आसार हैं। हमारे बैट्समैन चलते नहीं है फ्लैट विकेट के अलावा, तो फिर ये तो बहुत मुश्किल है team INDIA के लिए। लेकिन आज का दिन बिल्कुल ही जितनी जल्दी भूल जाएं आप तमाम दोस्त उतना बेहतर है। कुछ भी बेहतर नहीं हुआ, छियालीस पर ऑल आउट रिकॉर्ड बना दिया हमने। ऋषभ पंत की इंजरी, न्यूजीलैंड के बल्लेबाज मार मार करके आज देखें तो एक सौ चौंतीस रनों की बढ़त ले गए। तो सब कुछ न्यूजीलैंड के पक्ष में, भारतीय टीम के पक्ष में कुछ भी नहीं हुआ। अब देखते हैं कि कल team INDIA कमबैक करती है या फिर टेस्ट मैच हम बेंगलुरु का हार जाते हैं।